Hello friend, welcome to my channel. आप सभी का हमारे चैनल पर स्वागत है। जैसा कि हम Work and Time पढ़ रहे हैं, देखिए आज हम एक नए टॉपिक पर लेकर आए हैं जिसमें शर्त पर आधारित प्रश्न आते हैं। इसमें से भी क्वेश्चन आपके पूछे जाते हैं एक, तो इसमें थोड़ा सा परेशानी होती है, तो ये तो थोड़ा सा आसान क्वेश्चन, अभी एक दो क्वेश्चन उसमें से लेंगे तो उसमें थोड़ी दिक्कत होती है, तो उसको भी कराएंगे। तो आइए इसको पहले दो क्वेश्चन देखते हैं किस प्रकार के आते हैं। तो ये कह रहे हैं कि शर्त पर आधारित प्रश्न। देखिए बारी बारी से काम आ-, आज कराना था, लेकिन इसमें अभी एक टॉपिक और बचा था, इसके बाद उसको कराएंगे। आइए देखते हैं पहला क्वेश्चन। करें ए एक कार, ए एक कार्य को, यहाँ को कर लीजिए, को 18 दिनों में और बी उसी कार्य को 15 दिनों में पूरा कर सकता है। बी ने कार्य 10 दिनों तक करके छोड़ दिया, तब ए अकेला शेष कार्य को कितने दिनों में पूरा कर पाएगा? तो कहते हैं मतलब कोई कार्य शुरू करता है, फिर कुछ दिन उस कार्य को करता है, फिर उसके बाद वो चला जाता है, फिर जो बचा है वो कार्य कितने दिन में, अ, करेगा, ऐसा क्वेश्चन आता है। तो देखिए यहाँ पे सुधार कर लेते हैं। ठीक, आइए देखते हैं। कह रहे हैं कि ए जो है कितने दिन में, मैंने जैसे बताया है आपको वैसे ही करना है। एक ए तीन दिन में करता है, बी उसी काम को पंद्रह दिन में, बी पंद्रह दिन में कर रहा है। थोड़ा सा और ऊपर रखते हैं, ठीक। इसका आप क्या ले लीजिए, मैंने बताया कि आप तुरंत एलसीएम लेंगे, तो एलसीएम देखा अठारह और पंद्रह का नब्बे एलसीएम हो जाएगा, तो अठारह पंचे नब्बे और पंद्रह छक्का नब्बे। क्या करना है भाई, ए अठारह दिन में काम कर रहा है और बी जो है पंद्रह दिन में कर रहा है, तो इनका हमने एलसीएम ले लिया। अब देखिए मैंने कहा था एलसीएम ले लेना, तो जो ए की कार्य करने की जो क्षमता आई एक दिन की पाँच है और बी की जो है छः है, एक दिन में छह काम बी कर सकता है। तो आइए देखते हैं। तो अब कह रहा है कि बी ने कार दस दिनों तक करके छोड़ दिया। कहने का मतलब है बी जो है दस दिन तक काम इस पर किया, लेकिन कोई कारण से वो छोड़ दिया। तो अब कह रहे हैं ए अकेला शेष कार्य को कितने दिन में पूरा करेगा? तो अब ए देखिए करेगा। तो पहले तो ये निकाल लें भैया बी जो है कितना दिन काम किया, तो बी जो है दस दिन काम किया, तो टोटल काम कितना किया बी ने। देखिए एक दिन की क्षमता छह काम करने की है, देखिए अभी समझाने आप डायरेक्ट करेंगे तो एक, एक दिन, एक दिन का काम करने की जो क्षमता है बी की छह है, तो इसी प्रकार अगर दस दिन भैया काम करेगा, दस दिन काम करेगा तो कितना काम कर देगा, साठ काम कर दिया। कितना काम कर दिया, साठ काम कर दिया। अब क्या टोटल काम कितना है, नब्बे, तो साठ काम हो गए, घटा दीजिए। तो भैया साठ काम में आ, क्योंकि बी काम करके गया है तो एक दिन में वो काम छह काम कर रहा है, तो इसे दस दिन में साठ, दस गुणे छह तो दस छह साठ, तो टोटल नब्बे काम था, उसने साठ काम कर दिया, तो घटा देंगे तो कितना आ जाएगा, तीस काम शेष बचेगा। अब यही तीस काम कौन करेगा, जो बचा है ए, एक, एक का एक दिन के काम करने की दर कितनी है, पाँच, तो ये पाँच की दर से वो काम करेगा, वो कितना दिन आएगा भैया, छह दिन। तो पाँच छंग तीस, पाँच छंग तीस, ये पाँच छह तीस, तो ये कितना आया, छह काम छह दिन में वो कर देगा, तो इसका आंसर हो गया छह दिन। बस इतना ही करना है, दोनों का एलसीएम लेना है, टोटल काम निकल जाएगा। तो जो जिसने जितना दिन वो काम किया, किस कितना दिन किया और किस दर से करता है, उनका दोनों को मल्टीप्लाई कर देना, फिर टोटल काम से इसको घटा देना, फिर जो काम आप बचेगा, तीस काम बचा है, फिर तीस काम कौन करेगा, पाँच, ये तो जो बचा है वही करेगा। एक ही कार्य करने की जो दर है, एक काम पाँच दिन, इसी प्रकार पाँच काम छह काम को एक, पाँच की दर से छह दिन में कर देगा, तो आंसर छह है। आइए देखते हैं, ऐसे ये दूसरे सेकंड नंबर भी है तो उस पर भी समझ में आएगा। आइए देखते हैं। चलिए जिस प्रकार से कहा है आपकी जल्दी से करेंगे। तो पी और क्यू एक काम को देखिए पंद्रह दिन, पी जो है, पी जो है, पी जो है पंद्रह दिन में और क्यू जो है दस दिन में, क्यू जो है दस दिन। फिर कहा हमने क्या लेना भी, इसको तुरंत एलसीएम ले लेना है। देखिए इसका दस पंद्रह का एलसीएम तीस हो जाएगा, तो पंद्रह दूना तीस और तीस दस तिहाई तीस, ये तुरंत आप कर लेंगे। फिर देखिए क्यू काम को शुरू करता है और पाँच दिन बाद, देखिए ये भी कह रहा है कि छोड़ दिया, ये भी छोड़ रहा है, तो ये भी छोड़ रहा है, चलो छोड़ने दो इसको, जैसे छोड़ रहा है जितना दिन, पाँच दिन किया गया है, और कौन क्यू काम को शुरू करता है और पाँच दिन बाद छोड़ देता है, पी उसे कितने दिन में, तो उसी प्रकार पाँच दिन क्यू का काम कितना होगा, एक दिन में वो कितना काम कर रहा है? तीन। तो इसी प्रकार पंद्रह दिन में भैया कितना काम करेगा? सॉरी पाँच दिन में, पाँच दिन में काम कितना करेगा? पंद्रह। पंद्रह काम हो गया। तो मतलब क्यू जो है पंद्रह काम कर चुका है, तब वो गया है। तो अब तीस में मतलब आधा कर चुका है, तीस में पंद्रह घटा देंगे तो कितना शेष काम बचा? पाँच। और यही पंद्रह काम कौन करेगा? बी, मतलब पी, पी कितना करेगा? पी की एक दिन की क्षमता दो है, तो दो से ये काम करते हुए इसको दो से काम करते हुए इसको सात बटा एक बटा दो, सात सही एक बटा दो दिन में काम कंप्लीट कर लेगा। तो इस प्रकार आप देखिए इसमें कुछ ज़्यादा नहीं करना है, एलसीएम लेना है। उसी प्रकार जो जितना दिन कर रहा है उसका क्षमता से मल्टीप्लाई कर देंगे तो वो उतना काम किया, उतना काम से टोटल काम में घटा देना तो शेष काम बचेगा। शेष काम वो बंदा करेगा जो आप बाद में आएगा, तो पी जो है बाद में आ रहा है तो पंद्रह काम बचा है, दो के दर से करेगा, सात सही दिन में काम कंप्लीट हो जाएगा। आइए अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न संख्या तीसरा कह रहा है कि ए और बी एक कार्य को क्रमशः तीस और छत्तीस दिनों में कर सकते हैं। वे दोनों एक साथ कार्य करना आरंभ करते हैं, किंतु कुछ दिन बाद ए कार्य छोड़ देता है और बी शेष कार्य को 25 दिन में पूरा करता है। ए ने कितने दिन बाद काम छोड़ा था? तो कहने का मतलब है ए बी जो मिलकर किसी काम को जो है छत्तीस दिन, तीस दिन और छत्तीस दिन में करते हैं। दोनों ने काम को एक साथ शुरू किया था, लेकिन किंतु कुछ दिन बाद ए जो है काम छोड़ दिया, लेकिन हमें ये पता नहीं है कितने दिन बाद छोड़ा है, वही हमको निकालना है। फिर जो बी है, जो शेष काम बचा था वो बी ने 25 दिन में उसको पूरा कर दिया। तो बताइए ए ने कितने दिन बाद काम छोड़ा था, ये कह रहा है। ये देखते हैं। तो आपको पहले इन लोग इनको एलसीएम निकाल लेना है। आइए, तो ए बी, ए कर रहे हैं तीस, बी कर रहे हैं छत्तीस, तो इनका देखिए एलसीएम आप निकालेंगे तो 180 होगा। छत्तीस और तीस और छत्तीस का एलसीएम 180, इनको काटेंगे तो इसमें कितना जाएगा, छः आ जाएगा, और इस छत्तीस पंचे एक सौ अस्सी तो पांच बार चला जाएगा, इतना हो गया। ठीक है, अब देखिए शेष कार्य को 25 दिन में पूरा करता है, तो कहने का मतलब है कि बी का जो है कितना काम जो है लास्ट में किया है उसका निकल जाएगा। क्यों? क्योंकि छह बी का जो पाँच के रेट से कर रहा है, एक दिन काम करने की जो कैपेसिटी है बी की पाँच है, तो उसने 25 दिन लास्ट के काम जो किए हैं उसको हम कितने मल्टीप्लाई कर देंगे तो 125 काम वो करेगा। तो देखिए एक दिन की कार्य करने की जो बी की क्षमता है पाँच, कह रहे हैं इसे अगर वो पच्चीस दिन काम किया है तो पच्चीस दिन काम किया है तो कहने का मतलब है उसने कितना काम किया, उसने काम 125 कर दिया, यही तो किया, अभी तो बताए थे 125 काम किया। भाई एक ही एक दिन की काम करने की दर पाँच है, पाँच काम कर सकता है। तो इसी प्रकार बी ये पूरा 25 दिन किया है तो 25 गुणे पाँच कर देंगे तो 125 काम किया गया। हमने कहा था फिर इसको क्या करेंगे, घटा देंगे तो वो शेष काम बचेगा। तो 180 माइनस का 125, तो देखिए तो 5 और यहाँ 5 मतलब 55, 55 काम शेष है। मतलब कि इसके जाने से पहले बी के, ए के जाने से पहले 55 काम हुआ था। अब ये काम जो है दोनों साथ शुरू किए थे, तो यही दोनों काम क्या करेंगे, यही अगर इनका जोड़ के क्या छः और पाँच ग्यारह, ग्यारह की दर से पचपन काम करेंगे तो कितना, ग्यारह पच्चीस पचपन। तो पाँच दिन पहले जो है काम बी ने छोड़ दिया था। तो ये ऑप्शन आपका आंसर हो जाएगा। आ गया होगा समझ में, आशा करता हूँ। अगर बी ने भाई लास्ट के जो 25 दिन में काम पूरा किया है, मतलब जाने के बाद ए के, ए के तो टोटल काम बी जो है 125 के 125 में से 80 में से 125 घटाया तो 55 काम बचा। तो अब 55 काम जो बचा था ये दोनों मिलकर करे हैं ना 55 काम, ये काम अगर इनके दोनों से क्षमता से जो काम बचा डिवाइड कर देंगे तो पाँच दिन उन्होंने पहले काम की कर, कर रखा था दोनों मिलके। तो इस प्रकार पाँच दिन पहले जो है एक काम छोड़ के गया था। आइए अगला प्रश्न देखते हैं। देखिए ए और बी अकेले किसी काम को 9 तथा 18 दिन में कर सकते हैं। उन्होंने एक साथ मिलकर काम किया, किंतु काम पूरा होने से तीन दिन पहले ए काम छोड़कर चला गया। देखिए वो क्वेश्चन और ये क्वेश्चन में थोड़ा से अंतर है और ये क्वेश्चन कई बार आया हुआ है एग्जाम में। चला गया और काम कितने दिन में पूरा हुआ, ठीक है, काम कितने दिन में पूरा हुआ, आइए देखते हैं। लिख लीजिए जैसे बताएं, ए लिखिए बी लिखिए। तो ए की जो काम नौ दिन में कर रहा है और वहीं बी जो है अठारह दिन में कर रहा है। हमने बताया था इनका एलसीएम, इनका एलसीएम अठारह ही हो जाएगा। तो नौ दूनी अठारह और अठारह इकन्नम अठारह, इतना तो आप करते चले आ रहे हैं। फिर हमने आपसे क्या बताया था, ये इनके कार्य करने की जो क्षमता, मतलब ना ए जो है एक, एक दिन का काम कर, करने की जो क्षमता है दो है और बी की एक है। आइए देखते हैं, फिर कह रहे हैं उन्होंने एक साथ मिलकर काम किया, काम शुरू में किया, किंतु काम पूरा होने से पहले तीन दिन पहले ए जो है काम छोड़ दिया। देखिए वहां का क्वेश्चन अलग है और ये क्वेश्चन आपका अलग है। तो काम छोड़ दिया, चला गया, काम कितने दिन में, आपकी काम कितने दिन में पूरा हुआ। देखिए देखिए काम को किया, किंतु काम पूरा होने से तीन दिन पहले ए जो है, ए काम छोड़ रहा है। तो देखिए ए जो है काम छोड़ रहा है, तो ए, ए की जो है एक दिन की, एक दिन की जो काम करने की दर दो है, तो उसने, उन्होंने कितना, अगर दो वो भी काम करते हैं तीन दिन तो टोटल काम होता, तो ये तीन दिन बाद छोड़ दे रहा, तो ये कितना छह दिन, छह दिन छह काम हो गया। तो मतलब ये जो है तीन दिन में छह काम करता। अगर आप कह रहे हैं कि छोड़ देकर चला गया, काम कितने दिन पूरा हुआ, अब दोनों को काम करना है, कितने दिन में पूरा है, तो काम कितना भैया छह इसमें ऐड आपकी ऐड करेंगे, सब्ट्रैक्ट नहीं करना है, या ध्यान रखना। ये अगर ये छोड़ के बंदा ना गया होता है तो वो छह काम करता कि ना करता, तो छह काम इसी में क्या कर दीजिए, ऐड कर दीजिए। तो अठारह प्लस का छह तो चौबीस, और चौबीस और ये दोनों मिलकर क्या करेंगे, अब तीनों दोनों को जो कैपेसिटी कितनी हो जाएगी, दो एक तीन, तीन से डिवाइड कर दीजिए, तो तीन अठ चौबीस, तो आठ दिन इसका आंसर आएगा। ऑप्शन देखिए इसका हम नहीं लिए थे, तो आठ दिन में ये काम पूरा हुआ था। ठीक है, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा क्यों इसमें जो ऐड कर रहे हैं, क्योंकि जो काम, किंतु काम पूरा होने से तीन दिन पहले ए जो है काम छोड़कर चला जाता है। अगर काम जो है ए छोड़ के जाता ना, तो काम कितना उस और काम बढ़ता ना बढ़ता, तो तीन दो के काम से रफ्तार सो कर रहा है, तीन दिन का कितना अच्छा काम तो करेगा ना, तो छह काम तो उसमें किसमें छह काम इसमें जोड़ देंगे, अठारह अठारह छह चौबीस, चौबीस में अब, अब ये तीनों, अब दोनों को मिलकर दोनों को जोड़ दीजिए तो काम निकल आएगा कितने दिन में पूरा हुआ। तो आशा करता हूँ ये आपको समझ में आ गया होगा। और अब जो है अगला टॉपिक आपका जो काम होगा बारी बारी से काम, उस पर हम क्वेश्चन करा देंगे। अगर पसंद आया तो शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करिएगा और वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।